नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak। OBC को 27 परसेंट आरक्षण भी नहीं मिलता है कई राज्यों में, उसमें वो राज्य ज़्यादा है जहां बीजेपी की लंबे समय तक सरकार थी। MADHYA PRADESH भी एक ऐसा ही राज्य है जहां 27 फीसदी आरक्षण अब तक ओबीसी को नहीं मिला। जब यहाँ कांग्रेस की सरकार आई और सीएम ने ऐलान किया कि 27 परसेंट आरक्षण देंगे तो हाई कोर्ट ने आरोप लगा, रोक लगा दी। वो हाई कोर्ट, अब सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण को लेकर कहा है कि ये आपका कोई फंडामेंटल राइट्स नहीं है, सरकार चाहे तो दे, राज्य सरकार या न दे। कमलनाथ की सरकार ने तय किया था कि 27 परसेंट दे, तो फिर हाई कोर्ट ने रोक क्यों लगाई? इसी मुद्दे को लेकर लगातार MADHYA PRADESH के तेज तरार युवा नेता LOKENDRA GURJAR मेरे साथ हैं, जो एससी एसटी OBC यूनिटी भी चला रहे हैं, बहुजन आंदोलन को भी बढ़ा रहे हैं और राजनीतिक रूप से सबसे ताकतवर और सबसे सक्रिय युवा हैं। पूरे देश की राजनीति पर नजर रखते हैं और खासकर दिल्ली में जिस तरह से एक गुर्जर युवक का इस्तेमाल किया गया गोली चलवाने के लिए, उस पर भी इन्होंने कड़ा प्रतिरोध किया और गुर्जर समाज को समझा समझाने में कामयाब रहे कि आपको आरक्षण की लड़ाई लड़नी है और आपको एनआरसी सीए के खिलाफ नहीं लड़नी है। इन्हीं तमाम मुद्दों पर बात करेंगे। आप कुछ मांग कर रहे हैं कि वकील को लेकर कुछ जो ये जो हाई कोर्ट ने जो रोक लगाया है एमपी में कि आरक्षण नहीं लागू होगा सत्ताईस परसेंट, उस पर क्या आप लोग इनिशिएट कर रहे हैं?
सर, हम विगत कई वर्षों से अपने हक अधिकार के लिए अपने 27 परसेंट आरक्षण के लिए लड़ रहे थे, लेकिन जब ये MADHYA PRADESH में नई सरकार बनी, नई सरकार में भी हमने कई आंदोलन किए। हमारे उस आंदोलन की सफलता से हमको 27 परसेंट आरक्षण मिला। जब सरकार ने आरक्षण लागू किया, अध्यादेश लेके आए, तो उसके बाद कुछ तथाकथित स्वर्ण लोग, सवर्ण लोग हाई कोर्ट चले गए और उन्होंने हमको एडमिशन में 27 परसेंट का लाभ नहीं लेने दिया, ये कहकर कि अभी कानून नहीं बना है, सिर्फ अध्यादेश लेके आए हैं। तो हम एडमिशन के समय 27 परसेंट आरक्षण लेने से चूक गए। फिर उसके बाद सरकार ने सितंबर में इसको विधानसभा में पारित करके कानून बनाया, उसके बाद से हमको 27 परसेंट का लाभ शुरू हुआ। अभी पीएससी की जो भर्ती निकली हुई थी उसमें हमको 27 परसेंट आरक्षण का नोटिफिकेशन निकला, उसमें 27 परसेंट के आधार से हमको सीटें अलॉट हुई। लेकिन उसके बाद भी कुछ तथाकथित और आरक्षण विरोधी सवर्ण लोगों ने इसका विरोध किया, हाई कोर्ट में याचिका लगाई और हाई कोर्ट ने जब सरकार से जवाब प्रस्तुत करने के लिए कहा तो कई तारीखों तक लगातार बढ़ाने के बाद भी सरकार के जो नुमाइंदे हैं, महाधिवक्ता शशांक शेखर, जो आरक्षण विरोधी पहल को हमेशा आगे बढ़ाते रहे और आरक्षण के विरोध में रहे हैं। उन्होंने कभी भी अपनी तरफ से सरकार का पक्ष कि 27 परसेंट आरक्षण किस आधार पर दिया है कोर्ट में नहीं रखा, और कभी भी वो हाई कोर्ट में जब 27 परसेंट आरक्षण की सुनवाई होती थी तो कभी उसमें उपस्थित नहीं होते थे। ऐसे कई शासन के अधिकारी हैं, जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, उन्होंने भी ऐसा उदासीन रवैया अपनाया और ओबीसी को 27 परसेंट आरक्षण की जो सरकार ने दिया था उसका पक्ष उन्होंने हाई कोर्ट में नहीं रखा। उसको लेकर 28 जनवरी को हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया कि 27 परसेंट आरक्षण का जो लाभ है वो पीएससी में ओबीसी को नहीं मिलेगा। उसके बाद से जब हमने विरोध किया, उनका सरकार का विरोध किया, उसके बाद से सरकार जगी। MADHYA PRADESH के मुख्यमंत्री कमलनाथ जी ने महाधिवक्ता से बात करी, हमने अपनी तरफ से वकीलों को खड़ा किया। 29 तारीख को हमने के वो स्टे विकेट करने के लिए आवेदन लगाया। इकतीस तारीख को पुनः सुनवाई हुई एक नंबर पर, और हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया कि अभी जो नोटिफिकेशन के आधार पर जो भर्ती हैं वो होंगी। नोटिफिकेशन में ओबीसी का सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण है तो सत्ताईस परसेंट मिलेगा, लेकिन पीएससी का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होगा। और फिर पाँच तारीख को सुनवाई थी, पाँच को स्पष्ट जज ने कह दिया था कि सत्ताईस तारीख से मैं हियरिंग शुरू कर रहा हूं और आप सत्ताईस तारीख तक अपनी पूरी तैयारी रखिए। सत्ताईस तारीख को या सत्ताईस के आने बाद आने के बाद कोई भी एक दो तारीख में हमको फाइनल डिसीजन देना है, क्योंकि उसके चक्कर में रिजल्ट रुका हुआ है। सरकार की तरफ से जो सुप्रीम कोर्ट के वकील थे दवे साहब, उनको सरकार ने पक्ष रखने के लिए भेजा हुआ था। हम उनसे संतुष्ट नहीं हैं। हम ये चाहते हैं कि सबसे पहले तो जो MADHYA PRADESH के महाधिवक्ता हैं उनको हटाया जाए, क्योंकि वो सरकार का पक्ष ढंग से नहीं रख पा रहे हैं, सत्ताईस परसेंट आरक्षण की पैरवी नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे व्यक्ति को महाधिवक्ता रहने का कोई अधिकार नहीं है। वहीं दूसरी तरफ सत्ताईस तारीख से जब सुनवाई होगी और फाइनल सुनवाई होगी, यदि उसमें हमको सत्ताईस परसेंट का लाभ नहीं मिल गया मिल पाया तो हम इतने सालों से ठगे जा रहे थे, उसी आधार पर फिर ठगे जाएंगे। इसलिए हम सरकार से अनुरोध करते हैं कि आने वाली सुनवाई में इंदिरा जयसिंह, सूरज हेगड़े और कपिल सिब्बल जैसे जो बड़े-बड़े वकील हैं उनको स्पेशल एडवोकेट के तौर पर नियुक्त करिए और उनको जिम्मेदारी दीजिए कि सरकार का ये केस आपको जीत कर लेके आना है। यदि मराठाओं को महाराष्ट्र में पचास प्रतिशत के ऊपर जाके आरक्षण मिल सकता है तो MADHYA PRADESH में सत्ताईस परसेंट आरक्षण ओबीसी को क्यों नहीं मिल सकता है?
आपको क्या लग रहा है, सरकार के जो सवर्ण वकील महाधिवक्ता है वो आरक्षण विरोधी मानसिकता रखते हैं, चाहे सरकार किसी की भी रहे?
बिल्कुल रखते हैं। सरकार के मतलब नाक के नीचे सरकार, ये लोग क्या करते हैं कि सरकार में तो अपने गुडविल बनाने के लिए कहते हैं कि आप चिंता मत करिए, आपको किसी भी बाहर के वकील को बुलाने की जरूरत नहीं है, हम लोग सब अच्छे से संभाल लेंगे। और वहीं जाकर हाई कोर्ट में जाके जवाब प्रस्तुत नहीं करते हैं, स्वयं उपस्थित नहीं होते हैं। तो आप इस चीज से अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या
सुप्रीम को, सुप्रीम कोर्ट का जो जो जजमेंट है कि आरक्षण आपका अधिकार नहीं है, राज्यों पर निर्भर है, वहीं राज्य जब लागू करते हैं तो हाई कोर्ट रोक लगा देती है, इसको कैसे देखते हैं आप?
ये ये सब इनकी जो आरक्षण विरोधी मानसिकता है, जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जो सवर्ण बैठे हुए हैं, ये उनकी चाल है। वो सबसे पहले ऐसा कोई डिसीजन नहीं देना चाहते। ये कहते हैं कि ये आपका मौलिक अधिकार नहीं है। आप सोलह चार ए में आप पढ़िए, सोलह ए एक में आप पढ़िए, तो उसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपको मौलिक अधिकार है, वहीं आप कहते हो मौलिक अधिकार नहीं है। और जब राज्य सरकार देती है तो आप उनको लागू नहीं करने देते। तो अब तो हमको ये वक्त आ गया है कि हमको न्यायपालिका में भी जनसंख्या के अनुपात में हिस्सेदारी चाहिए। आपका कॉलोजियम सिस्टम, क्या ये आपका मौलिक अधिकार है कि एक जज के चार संतानें, दस संतानें तक जज बनती जाएंगी, क्या ये आपका मौलिक अधिकार है? यदि हम OBC एससी एसटी की बात करते हैं तो आप कहते हो ये मौलिक अधिकार नहीं है, लेकिन वहीं आपका बेटा, बेटे का बेटा, आपके भाई का बेटा, आपका भतीजा जब जज बनता है तो वो कौन सा मौलिक अधिकार है? वो किस संविधान में लिखा हुआ है? आप उसको भी तो, उसके बारे में भी तो हमको बताइए कि आप सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में बरसों से अपने माँ के नाम से, अपने बाप के नाम से, अपने पुरखों के नाम से जो आरक्षण ले रहे हो, वो किस मौलिक के अधिकार के अंदर आता है?
LOKENDRA GURJAR, एक, एक सवाल है कि आप लोग मजबूत समाज से हैं, जाट समाज हो, गुर्जर समाज हो, किसान जातियां हैं ये, आप लोग कहीं ओबीसी में है, सेंट्रल पैनल में है, कहीं नहीं है। जिस तरह से साइन NRC CA NPR को लेकर जिस तरह से आप लोग को आगे किया गया, जिस तरह से ऐसा लगा कि आप लोग को मुस्लिम विरोधी दिखाने की कोशिश की गई, उस पर जो आपने वक्तव्य दिया उसको लेकर क्या लग रहा है, आप समाज कैसे सोच रहा है?
नहीं, समाज बिल्कुल स्पष्ट सोच रहा है। आरएसएस के जो लोग रहते हैं वो हमारे कुछ हमारे बीच में से भाइयों का माइंड बिल्कुल ब्रेन वॉश करते हैं, फिर उनको उनके खिलाफ भड़काया जाता है। जब उनको कहते हैं, मैं आपको एक चीज़, आपको बड़ा अचंभा होगा और शायद आपको, आप तो इतने पूरे देश में घूमते हो, आपको जानकारी होना चाहिए, गुर्जर इस देश में नहीं, इस वर्ल्ड में गुर्जर एक ऐसी जाति जो हिंदू भी हो मुसलमान भी है। आप जम्मू कश्मीर में देखिए फोर्टी परसेंट गुर्जर हैं जो मुस्लिम गुर्जर हैं। आप दिल्ली में चले जाइए, और पास अरवल में भी सभी जगह आप, मतलब ऐसा मैं, मैं तो कहता हूँ अन्य देशों में भी चले जाइए, जो गुर्जर वहाँ के सांसद और मंत्री और एमएलए हैं, अन्य कंट्री में आप जाके देखिए, मैं किसी कंट्री का नाम नहीं लेता हूँ, बहुत सारी कंट्रियाँ हैं ऐसी जिसमें गुर्जर, जो मुस्लिम गुर्जर हैं, उनका बड़ा अच्छा दबदबा है।
अरवल, अरवल में भी है, राजस्थान।
तो हम इन सब चीज़ों में नहीं पड़ते। हमारी एक जाति ऐसी है जो हिंदू भी है, मुसलमान भी है, और सबसे बड़ी चीज़ है कि हम ओबीसी, एससी और एसटी हैं। यदि ये नुकसान होगा हमारे मुस्लिम भाइयों को होगा, OBC, एससी, एसटी को होगा, तो हम सबको होगा, इस देश के मूल निवासियों को होगा। हमको इस रणनीति को समझने की ज़रूरत है, क्योंकि मोदी ये चाहते हैं, मोदी जी और अमित शाह दोनों लोग, कि इनके खिलाफ जो वोट करने वाले लोग हैं उनसे वोटिंग अधिकार छीन लें। आप वहाँ चले जाइए, असम में बहुत सारे हिंदू लोग हैं जो इनको वोट नहीं करते थे, उन लोगों से नागरिकता छीन ली गई। यदि ये भी यहाँ क्या करेंगे, जो एससी, एसटी और ओबीसी जो माइनॉरिटी के लोग हैं जो इनके खिलाफ वोटिंग करते हैं, उनको ये कहते हैं कि आप इस देश के मूल निवासी नहीं हो, आप प्रमाणित नहीं कर पाए हो, तो आता है दस साल तक आपको इसमें कस्टडी में रखा जाता है, दस साल तक आपको वोटिंग नहीं करने का अधिकार जो था वो आपसे छीन लिया जाएगा, आप वोट नहीं कर सकते। मतलब दस साल तक आपको वोटिंग से दूर कर दिया। वही सवर्ण लोग वोट करेंगे, वही अपने हिसाब से बनाएंगे, दस साल में तो आपको मनुस्मृति लागू कर देंगे वो।
क्या लगा LOKENDRA GURJAR की जिस तरह से ओबीसी, मैं भी हिंदू हूँ, ओबीसी हिंदू अपने आप को कहता है, लेकिन जब अधिकार देने की बात आती है तो मुसलमान आपके आरक्षण का विरोध नहीं करता है। अभी राम मंदिर का ट्रस्ट है, उसमें एक भी ओबीसी को नहीं डाला गया है, जबकि सबसे ज्यादा ईंट जोड़ने वाला, चंदा देने वाला, पत्थर चलाने वाला ओबीसी होता है। ये आप लोग अपने समाज को समझा
अरे सर, उस अयोध्या मामले में, राम मंदिर मामले में तो कल्याण सिंह ओबीसी तो उन्होंने अपना मुख्यमंत्री पद खो दिया था। उमा भारती ने अपना सब कुछ सर्वस्व न्यौछावर कर दिया था। कटियार जी ने अपना सर्वस्व न्यौछावर कर न्यौछावर कर दिया था। लेकिन जब मलाई खाने का समय आ गया तो वही ब्राह्मण लोग वहां पर कब्जा में साबित हो गए। और वो एक बाबा है, वो आज मैंने पेपर में पढ़ा था, वो बयान दे रहा था कि घर के एक मुखिया से एक व्यक्ति को ले गया तो सबको लेना जरूरी नहीं है, जाति की बात करना औचित्य, इसमें कोई औचित्य नहीं दिखता है। अरे वाह, तुमको मिल गया तो तुमको इसमें औचित्य नहीं दिखता है। और जो लोग दिन रात संघर्ष करके छातियों पर गोलियां खाई, दिन रात मेहनत करी ओबीसी वर्ग ने, उनको कुछ ना मिले तो आपको बड़ा अच्छा लग रहा है।
तो आप लोग को राम मंदिर से में पुजारी बनना है या आरक्षण आपका मजबूत हो?
हमको इस देश में भागीदारी चाहिए, हमको इस देश में भागीदारी चाहिए और जनसंख्या के अनुपात में भागीदारी चाहिए। हमारा दुश्मन मुसलमान नहीं है। यदि हमारा मुस्लिम मुसलमान दुश्मन होता तो ज्योतिबाई ज्योतिबा बाई ज्योतिबा फुले जी का साथ देने वाले और उनके साथ हमारी सावित्री फुले जी के साथ साथ देने वाली फातिमा शेख पहली शिक्षिका ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए काम नहीं करती। वो लोग तो हमारे हम, हमको हमेशा उन लोगों ने साथ दिया है, हमको अब उनका समय आया है।
तो ये जो ब्राह्मणवाद है, ये मनुवाद है, वो जो किसान जातियां हैं, खासकर गुर्जर, जाट, पटेल, उनको समझ में नहीं आता कि हिंदू होना अलग बात है और और सनातनी होना अलग बात है। आपको अधिकार नहीं मिल रहा है, आपके आरक्षण का विरोध हो रहा है, आप एसपी, डीएम, कलेक्टर नौकरी नहीं पा रहे हैं।
सर, सबको समझ में आने लगा है, समय के साथ सब बदल जाता है। पहले आप देखते थे कि सब लोग इस मूवमेंट में आगे आते थे, लेकिन अब लोग जागरूक हो चुके हैं, इनकी बातों के, इनके बहकावे में अब लोग नहीं आते हैं। धीरे धीरे आप समय का इंतजार करिए, साल दो साल के अंदर सब जागरूक हो जाएंगे और इनके खिलाफ ही उठ खड़े होंगे, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ।
तो ये LOKENDRA GURJAR है, सोचिए सरकार से लगातार संघर्ष कर रहे हैं और इनका कहना है कि जो MADHYA PRADESH में कांग्रेस की सरकार है, जो खुद को आरक्षण के पैरोकार कहती है, उनसे इन लोगों की मांग है कि जो जो महाधिवक्ता है एमपी सरकार की, उनको हटाया जाए, क्योंकि कोई गैर सवर्ण वकील चलेगा आप लोगों को या जो, जो
सर 90 आपको मैं बताऊं, आप लिस्ट देखिए, 90% लोग सवर्ण लोग हैं उनके पूरी कमेटी में। महाधिवक्ता ने जो भी जिले में एजी और जो भी पोस्टें बनाई हैं उनमें 90% सवर्ण हैं। OBC एससी एसटी तो 10% भी नहीं है, आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हो।
तो LOKENDRA GURJAR जैसे ओबीसी युवाओं की इस देश में जरूरत है और लगातार अपने संसाधन पर LOKENDRA GURJAR आंदोलन को चला रहे हैं। एससी एसटी ओबीसी एक इन्होंने संस्था बना रखी है और ये सामाजिक आंदोलन है। मुझे लगता है कि इस देश में S C S T O B C को खासकर ऐसे युवाओं को आगे आना चाहिए, क्योंकि लगातार LOKENDRA को मैं पिछले तीन चार सालों से वॉच कर रहा हूँ कि तमाम राजनीतिक स्वार्थों को छोड़ते हुए वो लगातार आंदोलन कर रहे हैं। और जो डॉक्टर अंबेडकर का सपना है, फूले का सपना है, पेरियार का सपना है, जो ओबीसी शिवाजी महाराज का सपना है, सोचिए दस दिनों तक शिवाजी महाराज की जयंती फूले ने मनाई थी, आज शिवाजी को किसने कब्जा कर लिया है? उन्होंने, जिन्होंने उनकी हत्या करवाई, उनके संभाजी महाराज को मारा। तो LOKENDRA GURJAR जैसे युवा अगर घरों से निकलते हैं तो एक बदलाव की प्रक्रिया है और वो आरक्षण की लड़ाई को मजबूत कर रहे हैं। शुक्रिया LOKENDRA हमसे बात करने के लिए, और मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि ये वीडियो देश भर में पहुंचे और LOKENDRA GURJAR जो है वो लगातार C A, N R C, N P R को लेकर भी आंदोलन चला रहे हैं कि वो एक अच्छा कानून नहीं है और देश भर में घूम भी रहे हैं, लेकिन MADHYA PRADESH में सबसे मजबूत चेहरा है ओबीसी के LOKENDRA GURJAR।
Thank you sir.
शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।